जय हिंद साथियों, कैसे हैं आप लोग? देखिए इस सीरीज़ का ये पार्ट बीस है। अब तक हमने 1900 प्रश्नों को कंप्लीट कर लिया है और इस वीडियो को लेकर हम टोटल 100 प्रश्नों को और कवर करेंगे तो टोटल हमारे 2000 प्रश्न कंप्लीट हो जाएंगे। बाकी 1500 और बचेंगे तो उनको हम 15 वीडियो में कंप्लीट कर लेंगे। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। लेकिन इससे पहले बता दूं, जो लोग नए हों चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेंगे, साथ में बेल आइकन प्रेस कर देंगे और वीडियो को लाइक और शेयर भी कर दीजिएगा और कमेंट बॉक्स में बताइएगा आपको ये सीरीज़ कैसा लग रहा है, वीडियो कैसा लग रहा है, क्योंकि देखिए प्रतिक्रिया बहुत ही ज़रूरी है। देखिए उन्नीस सौ एकवां प्रश्न है कि हाल ही में साइबर सुरक्षा में सहयोग पर बिम्स्टेक विशेषज्ञ समूह की जो बैठक है ये कहाँ पर आयोजित हुई थी? तो देखिए इसका जो आयोजन है ये नई दिल्ली में किया गया था। याद रखिएगा, साइबर सुरक्षा में सहयोग पर बिम्स्टेक विशेषज्ञ समूह की बैठक को नई दिल्ली में आयोजित किया गया था। और देखिए जो ओला इलेक्ट्रिक कंपनी है इसने जो है भारत की पहली स्वदेशी रूप से विकसित लिथियम आयन सेल का अनावरण किया था जुलाई 2022 में। और देखिए ओला इलेक्ट्रिक जो है ये बेंगलुरु में अपनी चेन्नई स्थित गीगा फैक्ट्री से 2023 तक cell N M C two one seven zero का बड़े पैमाने पर उत्पादन शुरू कर देगा। और देखिए जो आपका बांग्लादेश है इसके तेज गेंदबाज शोहिदुल इस्लाम को आईसीसी ने डोपिंग का उल्लंघन करने के बाद इनको 10 महीने के लिए निलंबित कर दिया था जुलाई 2022 में। और देखिए दिल्ली में भारत का पहला ई वेस्ट इको पार्क बनाया जाएगा और इस ई कचरा इको पार्क यानी कि ई वेस्ट इको पार्क को दिल्ली के होलाम्बी कला में बनाने के लिए लगभग 21 एकड़ ज़मीन का उपयोग किया जाएगा। और देखिए आरबीआई ने ओला फाइनेंशियल सर्विसेज पर टोटल एक दशमलव छः सात करोड़ रुपए का जुर्माना लगाया था 2022 में। और देखिए इन्फोसिस कंपनी ने जो है डेनमार्क की कंपनी बेस लाइफ साइंस को जो टोटल 110 मिलियन यूरो में खरीद लिया था 2022 में। और देखिए भारत में बांग्लादेश के नए उच्चायुक्त बनाए गए थे मुस्तफिजुर रहमान, कब बनाए गए थे? जुलाई में। और इन्होंने उस समय मोहम्मद इमरान का स्थान लिया था इस पद पर। और देखिए जो आपका अग्निकुल कॉस्मॉस है, ठीक है, तो अभी हाल ही में इस कंपनी ने चेन्नई में भारत का पहला निजी रॉकेट इंजन कारखाना खोला है। तो अग्निकुल कॉस्मॉस ने याद रखेगा चेन्नई में भारत का पहला निजी रॉकेट इंजन कारखाना खोला था 2022 में। और देखिए जो आपकी सैमसंग कंपनी है इसने दुनिया की सबसे तेज ग्राफिक्स ड्रैम चिप को जो है विकसित किया है। और देखिए जो आपका भारत देश है अपना, भारत के शोधकर्ताओं ने जो है सार्स को टू को निष्क्रिय करने के लिए नए synthetic peptides S I H five को विकसित किया था 2022 में। और देखिए नैसकॉम फाउंडेशन ने डीजी वाणी कॉल सेंटर स्थापित करने के लिए गूगल के साथ में समझौता किया था। और देखिए पीएम मोदी ने जो है इजराइल, अमेरिका और संयुक्त अरब अमीरात के साथ पहला जो virtual I two U two शिखर सम्मेलन था तो इसमें भाग लिया था। देखिए आई टू you to, ठीक है, ये प्रश्न बहुत एग्जाम में पूछा गया है कि आई टू और you to में कौन कौन से देश हैं। तो आई टू में आई से इंडिया हो गया, आई से इजराइल हो गया, यानी कि दो देश आई नाम से हैं। और you to का मतलब हो गया एक आपका यूएसए होगा, दूसरा हो गया यूनाइटेड अरब अमीरात। तो आई टू you to में ये चार देश शामिल हैं, याद रखिएगा इसको।
और देखिए डॉक्टर एस जयशंकर जो कि भारत के विदेश मंत्री हैं, इनके द्वारा कनेक्टिंग थ्रू कल्चर पुस्तक को लॉन्च किया गया था 2022 में। और देखिए राष्ट्रीय रेल और परिवहन संस्थान का नाम बदलकर गति शक्ति विश्वविद्यालय कर दिया गया है, याद रखिएगा इसको। और देखिए जापान ने जो है अपने पूर्व प्रधानमंत्री शिंजो आबे को देश की सर्वोच्च सम्मान the collar of the supreme order of the chrysanthemum से जो है सम्मानित किया था मरणोपरांत। और देखिए बीसीसीआई के अध्यक्ष सौरभ गांगुली को जो है ब्रिटेन की संसद ने जो है सम्मानित किया था 2022 में। और भारत का पहला मंकी पॉक्स वायरस का मामला देखा गया था केरल में। देखिए मुझे लगता है कोई भी बीमारी अगर इंडिया में आती है तो सबसे पहले केरल में आती है। क्यों? इसका सबसे बड़ा कारण ये कि केरल में सबसे अधिक लोग जो है प्रवासी हैं, यानी कि केरल के मैक्सिमम लोग जो है वो विदेशों में जॉब करते हैं, तो विदेशों से जब वो फ्लाइट से आते हैं तो वहीं पे बीमारियां ट्रांसफ़र होती रहती हैं। और देखिए दिया मिर्जा और अफरोज शाह को जो है महाराष्ट्र की सरकार ने मदर टेरेसा मेमोरियल अवार्ड से सम्मान किया था 2022 में। और इन दोनों को पर्यावरणीय स्थिरता में इनकी सराहनीय और उल्लेखनीय उपलब्धियों के लिए ये सम्मान दिया गया था। और देखिए 2022 में Padmaja Naidu Himalayan zoological park Darjeeling ने लगभग पाँच वर्षों में टोटल 20 रेड पांडा को जंगलों में छोड़ने हेतु एक महत्वाकांक्षी कार्यक्रम शुरू किया था। और देखिए विश्व आर्थिक फोरम ने अभी हाल ही में 2022 में अपने जेंडर गैप रिपोर्ट 2022 को जारी किया था और इस रिपोर्ट में भारत को 135वें स्थान पर रखा गया था। तो सरल शब्दों में हम कह सकते हैं कि जेंडर गैप रिपोर्ट 2022 में भारत 135वें स्थान पर था और 146 देशों के बीच में भारत इस एक सौ पैंतीसवें स्थान पर था। देखिए इस रिपोर्ट में आइसलैंड को पहले स्थान पर रखा गया था और उसके बाद फिनलैंड और तीसरे स्थान पर फिर नॉर्वे था। और ये पंजाब की पटियाला कोर्ट ने मानव तस्करी केस में दलेर मेहंदी की टोटल दो साल को जो है, दो साल की इनको सज़ा सुनाई थी, इनकी सज़ा को बरकरार रखा था। और ये चीन और पाकिस्तान के द्वारा सी गार्डियंस टू समुद्री अभ्यास आयोजित किया गया था और ये अभ्यास शंघाई में आयोजित किया गया था। और देखिए जुलाई 2022 में भारत को जो है अमेरिका से दो और M H sixty Romeo helicopter प्राप्त हुए थे। प्रश्न को घुमा के पूछा जाएगा कि एम एच रोमियो हेलीकॉप्टर भारत ने किस देश से लिया है, खरीदा है? तो अमेरिका से खरीदा है, ठीक है। और देखिए जो आपका फ्रांस है तो फ्रांस प्रत्येक वर्ष 14 जुलाई को राष्ट्रीय दिवस के रूप में मनाता है, जिसे बास्तिला दिवस भी कहते हैं। और देखिए टाइम आउट 2022 इंडेक्स के अनुसार स्कॉटलैंड की राजधानी एडिनबर्ग दुनिया की सर्वश्रेष्ठ शहर है और इस सूची में दूसरे स्थान पर शिकागो है, फिर आपका मेडेलिन है, फिर ग्लासगो है, फिर एम्स्टर्डम है, पराग्वे है, फिर उसके बाद फिर उसके बाद जो आपका मार्केश है और उसके बाद बर्लिन है, फिर मॉन्ट्रियल है, फिर कोपेनहेगन है। तो ये दुनिया के सर्वश्रेष्ठ शहर हैं, इसको याद रखिएगा, ठीक है।
और ये राष्ट्रीय संस्थागत रैंकिंग फ्रेमवर्क रैंकिंग के सातवें संस्करण के अनुसार समग्र श्रेणी में उच्च शिक्षा के लिए सबसे अच्छा संस्थान आपका है आईआईटी मद्रास। और देखिए राष्ट्रीय संस्थागत रैंकिंग फ्रेमवर्क रैंकिंग के अनुसार जो समग्र श्रेणी है, फार्म, फार्मेसी कॉलेज श्रेणी है, शीर्ष कॉलेज श्रेणी है और शीर्ष प्रबंधन कॉलेज श्रेणी है और इंजीनियरिंग कॉलेज श्रेणी है। तो इन पाँच श्रेणियों में बिहारी में जो है विभिन्न शिक्षण संस्थानों को रैंकिंग दी गई। तो देखिए सबके बारे में आपको जो है डिटेल नहीं बताऊंगा क्योंकि समय कम है और लंबा वीडियो है, ठीक है। तो मैं आपको पूरा डाटा देता हूँ, आप इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिएगा कि कौन सा जो है समग्र श्रेणी में नंबर वन पे है, कौन सा फार्मेसी कॉलेज में। तो देखिए यहाँ पे मैंने क्या बताया, समग्र श्रेणी में जो आपका आईआईटी मद्रास है नंबर वन पे है। देखिए यहाँ पे जो है समग्र श्रेणी के इंस्टीट्यूट की रैंकिंग है, तो ये इसमें number one two three four कौन है इसको उसको जो है आप नोट कर लीजिएगा। यहाँ पे जो लिस्ट है ये फार्मेसी कॉलेज श्रेणी का है, इसका भी स्क्रीनशॉट ले लीजिएगा। और यहाँ दो श्रेणियाँ हैं, मेडिकल कॉलेज और शीर्ष प्रबंधन कॉलेज श्रेणी की, इसका स्क्रीनशॉट लेके नोट कर लीजिएगा। और यहाँ पे जो है आपका इंजीनियरिंग कॉलेज श्रेणी का रैंकिंग है, इसको भी नोट कर लीजिएगा, जिसमें आईआईटी मद्रास नंबर वन पे है। और देखिए पंद्रह जुलाई को हमने बारहवां राष्ट्रीय प्लास्टिक सर्जरी दिवस मनाया, जिसकी थीम थी changing life with the plastic and reconstructive surgery. और देखिए जून 2022 में व्यापार घाटा भारत का 26.1 अरब डॉलर तक जो है पहुंच गया था, इसको याद रखिएगा। और देखिए जो भारत का केंद्रीय कृषि और किसान कल्याण मंत्रालय है, इसने ई नैम प्लेटफॉर्म के तहत प्लेटफॉर्म ऑफ प्लेटफॉर्म्स को लॉन्च किया है। और देखिए रिलायंस इंडस्ट्री लिमिटेड ने भारत में एथलेटिक्स के समग्र विकास को सक्षम बनाने के लिए एथलेटिक्स फेडरेशन ऑफ इंडिया के साथ समझौता किया था 2022 में। और देखिए भारत का जो सूचना और प्रसारण मंत्रालय के जो केंद्रीय मंत्री हैं अनुराग ठाकुर, इन्होंने नई दिल्ली में जो है एक टेलीविज़न श्रृंखला स्वराज का शुभारंभ किया था 2022 में। और जो आपका स्वराज है, देखिए इस सीरीज़ में 75 एपिसोड के नाटक में मुक्ति योद्धाओं और स्वतंत्रता आंदोलन के गुमनाम नायकों के योगदान पर प्रकाश डाला जाएगा। देखिए पुष्कर सिंह धामी एक बार फिर से जो है उत्तराखंड के मुख्यमंत्री बने थे 2022 में। और देखिए गूगल की जो मूल कंपनी है इसका नाम है अल्फाबेट इंक, इसके बोर्ड में शामिल किया गया है मार्टी सावेज को जुलाई 2022 में। देखिए ये प्रश्न बहुत बार पूछा गया एग्जाम में कि गूगल की मूल कंपनी का क्या नाम है, तो उसका नाम है अल्फाबेट इंक। और देखिए 2022 में भारती एयरटेल ने गूगल को टोटल एक बिलियन अमेरिकी डॉलर में जो है 1.2 परसेंट इक्विटी शेयर आवंटित किए थे। याद रखिएगा कि भारती एयरटेल ने गूगल को एक बिलियन अमेरिकी डॉलर में 1.2 परसेंट इक्विटी शेयर जो है बेचे थे। और ये संत पोप फ्रांसिस ने टोटल तीन महिलाओं जिनका नाम मारिया लिया जर्विनो है और यवोन रेंगोएट है और राफेला पेट्रिनी है, तो इन तीनों को जो है धर्माध्यक्षों की सलाहकार समिति में नियुक्त किया था।
और देखिए अपनी निजी इंटरनेट सेवा शुरू करने वाला केरल पहला राज्य बन गया था 2022 में। और भारत ने अंतर्राष्ट्रीय महत्व के टोटल पाँच नए वेटलैंड्स यानी कि आर्द्र भूमि स्थल को नामित किया था। और ये पाँच स्थल कौन है, इनका नाम एग्जाम में पूछा जाएगा तो मैं नाम आपको बता दे रहा हूँ। देखिए हाल ही में पाँच भारतीय आर्द्र भूमि को अंतर्राष्ट्रीय महत्व के आर्द्र भूमि के रूप में रामसर की मान्यता मिली थी, जिसमें तमिलनाडु में तीन वेटलैंड्स यानी कि आर्द्र भूमि स्थल, जैसे कि पहला इसमें है करी किली पक्षी अभ्यारण्य, दूसरा है पल्ली करनई मार्स रिजर्व और फॉरेस्ट, और तीसरा है पीचवरम मैंग्रोव। और फिर मिजोरम में एक आपका स्थल था जिसका नाम था पाला आर्द्रभूमि, और उसके बाद फिर एक मध्य प्रदेश में जिसका नाम था साख्य सागर। तो इन पाँच नए वेटलैंड्स को जो है अभी लिस्ट में जोड़ा गया है, ठीक है। और देखिए बात बता दूँ आपको कि इस प्रकार अब जो है इन सब के जुड़ने के बाद से मतलब जो भारत में वेटलैंड की संख्या हो गई थी ये उनचास से बढ़कर चौवन हो गई थी। देखिए इसके बाद भी कुछ वेटलैंड्स को जोड़ा गया था जिसको मैं आगे आपको वीडियो में बताऊंगा कि उसके बाद जो है देश में फिर कुल कितने रामसर साइट्स हो गए थे। तो फिलहाल जो है जुलाई में चौवन हो गए थे, उसके बाद बढ़े थे, मैं उसको आगे अपडेट दूंगा अभी। देखिए जो आपका राजीव गांधी कैंसर संस्थान नई दिल्ली है, यहाँ पर पहली भारत में निर्मित रोबोटिक सर्जरी प्रणाली स्थापित की गई थी 2022 में। और देखिए जो आपके आर प्रज्ञानानंद है, इन्होंने सर्बिया में आयोजित पैरासिन ओपन शतरंज प्रतियोगिता 2022 को जीता था। और देखिए जो भारतीय ग्रैंड मास्टर अरविंद चिदम्बरम है, इन्होंने स्पेन में आयोजित इकतालीसवें विला डी बेनास के इंटरनेशनल शतरंज ओपन में जीत हासिल की थी। और देखिए जो भारत का उपभोक्ता मामलों का मंत्रालय है, इसने जागृति नाम का एक शुभंकर यानी कि मैस्कॉट लॉन्च किया था और ये कुछ इस प्रकार से जागृति दिखती हैं। और देखिए आईआईटी दिल्ली में नए जन जनगणना डेटा वर्क स्टेशन का उद्घाटन किया गया था। और देखिए जो वन कार्ड कंपनी है, ये जो है सौ मिलियन डॉलर के निवेश के बाद भारत का एक सौ चारवां यूनिकॉर्न कंपनी बन गया है। और राष्ट्रमंडल खेल 2022 का आयोजन जो है यूनाइटेड किंगडम के बर्मिंघम में अट्ठाईस जुलाई से 8 अगस्त 2022 तक किया गया था। और देखिए कोलकाता में जो हुगली नदी है, ठीक है, तो वहाँ पर जो है भारत के रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह ने चौथा प्रोजेक्ट सत्रह ए स्टील्थ फ्रिगेट दूनागिरी को लॉन्च किया था। तो दूनागिरी को कोलकाता में हुगली नदी में लॉन्च किया गया था। और देखिए इंग्लैंड के ऑलराउंडर बेन स्टोक्स ने वनडे क्रिकेट से संन्यास ले लिया था 2022 में। और देखिए वेस्ट इंडीज़ के क्रिकेटर्स जिसका नाम है लेंडल सिमंस और दिनेश रामदीन, इन दोनों ने जो है एक साथ संन्यास ले लिया था 2022 में क्रिकेट से। और देखिए राजस्थान राज्य ने अपनी पहली डिजिटल लोक अदालत की शुरुआत की थी 2022 में। और ऑस्ट्रेलिया के महान टेनिस खिलाड़ी लेटन हेविट ने को जो है टेनिस हॉल ऑफ फेम में शामिल किया गया था 2022 में। और देखिए दिल्ली की सरकार ने हैप्पीनेस उत्सव मनाया था 2022 में। और खादी ग्रामोद्योग आयोग के नए सदस्य बने, नए अध्यक्ष बने हैं मनोज कुमार, और इन्होंने विनय कुमार सक्सेना का स्थान लिया था जुलाई में।
और देखिए भारत तिब्बत सीमा पुलिस, जिसको आप I T B P कहते हैं, तो इसने सिक्किम में पहला माउंटेन वारफेयर ट्रेनिंग स्कूल यानी कि पर्वतीय युद्ध प्रशिक्षण सुविधा स्थापित किया था, याद रखिएगा। और देखिए मेटा के द्वारा, जो कि फेसबुक की मूल कंपनी है, तो मेटा के द्वारा पहली बार वार्षिक मानवाधिकार रिपोर्ट जारी की गई थी 2022 में। और देखिए भारत के एक निशानेबाज हैं मैराज अहमद खान, इन्होंने I S S विश्व कप में पुरुषों की स्कीट स्पर्धा में देश देश को पहला स्वर्ण पदक दिलाकर इतिहास रच दिया था। और देखिए राज शुक्ला को संघ लोक सेवा आयोग का सदस्य बनाया गया है। देखिए जो आपके एस धनलक्ष्मी हैं और ऐश्वर्य बाबू हैं, ठीक है, तो इन दोनों को जो है प्रतिबंधित पदार्थ के सेवन का दोषी पाए जाने के बाद कॉमनवेल्थ गेम से बैन कर दिया गया था। और देखिए जो बांग्लादेश के क्रिकेटर तमीम इकबाल हैं, इन्होंने टी ट्वेंटी इंटरनेशनल क्रिकेट से संन्यास ले लिया था 2022 में। और स्टेट बैंक ऑफ इंडिया ने व्हाट्सएप बैंकिंग सेवा को शुरू किया था जुलाई 2022 में। और उत्तराखंड के मुख्यमंत्री मुख्यमंत्री ने जो है मुख्यमंत्री उदीयमान खिलाड़ी उन्नयन योजना को 2022 में शुरू किया गया था, किया था। तो याद रखिएगा मुख्यमंत्री उदीयमान खिलाड़ी उन्नयन योजना उत्तराखंड सरकार की योजना है। बताइए कमेंट बॉक्स में उत्तराखंड के मुख्यमंत्री कौन हैं। और देखिए इंस्टाग्राम ने पेमेंट इन चैट फीचर को लॉन्च किया था 2022 में। और मार्गरेट अल्वा को जो है ये उपराष्ट्रपति पद का उम्मीदवार बनाया गया था एनडीए के खिलाफ। खैर ये चुनी नहीं गई, लेकिन याद रखिएगा कि कांग्रेस पार्टी की तरफ से मार्गरेट अल्वा को उपराष्ट्रपति पद का उम्मीदवार बनाया गया था। और देखिए भारतीय एयर एयरटेल कंपनी ने भारत के पहले 5G निजी नेटवर्क का सफल परीक्षण किया था 2022 में। देखिए भारतीय एयरटेल के द्वारा देश के पहले 5G network का बेंगलुरु में बास ऑटोमोटिव इलेक्ट्रॉनिक्स संयंत्र में जो है सफलतापूर्वक परीक्षण किया गया था। तो सबसे पहले 5G का परीक्षण किसने किया? एयरटेल ने, ठीक है। और देखिए उत्तराखंड के मुख्यमंत्री पुष्कर धामी ने जो है सुश्री आराधना जौहरी के द्वारा लिखी पुस्तक बियॉन्ड द मिस्ट्री वेल का विमोचन किया था 2022 में। और देखिए भारत की जो पंद्रहवीं राष्ट्रपति हैं ये द्रौपदी मुर्मू चुनी गई थी, याद रखिएगा पंद्रहवीं राष्ट्रपति, ठीक है। और रतन इंडिया पावर के नए एमडी बनाए गए थे ब्रजेश गुप्ता 2022 में। और जुलाई 2022 में जारी फोर्ब्स रियल टाइम अरबपतियों की सूची में जो आपके गौतम अडानी हैं ये बिल गेट्स को पछाड़ते हुए दुनिया के चौथे सबसे अमीर व्यक्ति बन गए थे। देखिए जुलाई महीने में दुनिया के सबसे अमीर व्यक्ति थे एलन मस्क और दूसरे स्थान पर बर्नार्ड अर्नाल्ट थे और तीसरे स्थान पर जेफ बेजोस थे, चौथे पे गौतम अडानी आ गए थे और दसवें स्थान पे आपके मुकेश अंबानी थे, ठीक है। यानी कि मुकेश अंबानी दुनिया के दसवें सबसे अमीर व्यक्ति थे। और देखिए स्मार्ट सिटी फंड के उपयोग में जो आपका तमिलनाडु है इसका मतलब ये जो है सबसे पहले स्थान पर है। देखिए स्मार्ट सिटी फंड के उपयोग में तमिलनाडु पूरे भारत में नंबर वन है और दूसरे नंबर पर उत्तर प्रदेश है।
और जुलाई 2022 में जारी हेनले पासपोर्ट इंडेक्स 2022 में भारत को सतासीवें स्थान पर रखा गया था। देखिए हेनले पासपोर्ट इंडेक्स दो बार जारी होता है, तो ये जुलाई वाला इंडेक्स था, याद रखिएगा, कंफ्यूज नहीं होना है। तो जुलाई 2022 में जारी हेनले पासपोर्ट इंडेक्स 2022 में भारत को सतासीवें स्थान पर रखा गया था। जापान पहले, सिंगापुर दूसरे, दक्षिण कोरिया तीसरे, जर्मनी चौथे, स्पेन पाँचवें, फिनलैंड छठवें, सातवें पे इटली, आठवें पे लग्जमबर्ग, नौवें पे ऑस्ट्रिया और दसवें नंबर पर डेनमार्क था दुनिया के सबसे पास शक्तिशाली पासपोर्ट की सूची में। देखिए जो जापान का पासपोर्ट है इसको लेकर आप एक सौ तिरानवे देशों में बिना वीज़ा के विजिट कर सकते हैं, जबकि सिंगापुर और दक्षिण कोरिया के पासपोर्ट से एक सौ बानवे देशों में आप जो है बिना वीज़ा के विजिट कर सकते हैं। और देखिए एशिया के अन्य देशों में मॉरिशस और ताजिकिस्तान के साथ भारत जो है सतासीवें स्थान पर था, ठीक है। यानी कि सतासीवां स्थान जो है भारत को अकेले नहीं बल्कि मॉरिशस और ताजिकिस्तान के साथ मिला था। और भारत और ताजिकिस्तान और मॉरिशस के पासपोर्ट के साथ आप पूरी दुनिया के सड़सठ देशों में बिना वीज़ा के विजिट कर सकते हैं। और देखिए 2022 में प्रकाशित आंकड़ों के अनुसार इसरो ने 1999 से अब तक 34 विभिन्न देशों के टोटल 345 विदेशी अंतरिक्ष यान को लॉन्च करने के लिए पीएसएलवी का इस्तेमाल किया था। और देखिए इन विदेशी उपग्रहों के प्रक्षेपण के माध्यम से अर्जित विदेशी मुद्रा थी 5.6 करोड़ डॉलर और 22 करोड़ यूरो। याद रखिएगा इसको, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है। और देखिए इंग्लैंड में अत्यधिक गर्मी की लहर के कारण जो है यहाँ पर पहली बार रेड अलर्ट मौसम की चेतावनी 2022 में दी गई थी। ये प्रश्न एग्जाम में पूछा भी गया था, इसको याद रखिएगा। और देखिए जो आपका जवाहरलाल नेहरू पोर्ट है, ये बंदरगाह जो है ये भारत का पहला 100% लैंड लॉर्ड मॉडल वाला बंदरगाह बन गया है। और देखिए नामीबिया देश जो है तो भारत ने यहाँ से चीते लाने के लिए जो है एक समझौता किया था, यानी कि भारत सरकार ने नामीबिया से चीता लाने के लिए समझौता किया था 2022 में। और श्रीलंका के राष्ट्रपति बने थे रानिल विक्रमसिंघे और इन्होंने गोटाबाया राजपक्षे का स्थान लिया था जुलाई 2022 में। और कुवैत के नए प्रधानमंत्री जुलाई महीने में शेख मोहम्मद सबा अल सलेम बने थे और इन्होंने इस पद पर शेख सबा अल खालिद अहमद अल सबा का स्थान लिया था। और देखिए असम की राज्य सरकार ने स्वनिर्भर नारी योजना को शुरू किया था 2022 में। और देखिए बिहार सरकार ने फ्लिपकार्ट सॉरी देखिए बिहार सरकार ने अपने बिहार राज्य में कौशल विकास मिशन को बढ़ावा देने के लिए फ्लिपकार्ट के साथ समझौता किया था। और प्रधानमंत्री वय वंदना योजना को 21 जुलाई 2017 को लॉन्च किया गया था। और देखिए 21 जुलाई 2022 को इसके पाँच साल पूरे हो गए थे। और देखिए जुलाई 2022 में आरबीआई ने जो है Shri Mallikarjun Patna cooperative bank limited Karnataka और नासिक जिला गिरना कोऑपरेटिव बैंक महाराष्ट्र और रायगढ़ सहकारी बैंक, इन तीनों कोऑपरेटिव बैंकों पर जो है जुर्माना लगाया था।
और देखिए अंतर्राष्ट्रीय हॉकी महासंघ ने भारतीय प्रशासक नरिंदर बत्रा के इस्तीफे के बाद जो है सैफ अहमद जो कि मिस्र के हैं, इनको अपना कार्यवाहक अध्यक्ष बनाया था जुलाई 2022 में। और देखिए कारगिल युद्ध को जो है समाप्त, ये जो है समाप्त हुआ था 26 जुलाई 1999 को। और आपको बता दूं जो कारगिल का युद्ध था, ठीक है, तो ये जो है शुरू हुआ था 3 मई 1999 को और 26 जुलाई 1999 को ये खत्म हुआ था, जिसमें भारत ने विजय हासिल की थी। और देखिए तेरहवीं पीटर्सबर्ग जलवायु वार्ता को जो है जर्मनी में आयोजित किया गया था। और देखिए हाल ही में तेरहवीं पीटर्सबर्ग जलवायु वार्ता का जो आयोजन है ये जर्मनी के बर्लिन में किया गया था। और इस दो दिवसीय अनौपचारिक मंत्रिस्तरीय बैठक की अध्यक्षता जर्मनी और मिस्र ने की थी, जो कि इस वर्ष की वार्षिक जलवायु बैठक कॉप ट्वेंटी सेवन का मेजबान भी था। और 22 जुलाई को हम विश्व मस्तिष्क दिवस मनाते हैं। 2022 के लिए इसकी theme brain health for all था। और देखिए ओ एन जी सी की विदेश निवेश इकाई ओ एन जी सी विदेश लिमिटेड के नए प्रबंध निदेशक राजर्षि गुप्ता बनाए गए थे। और राजर्षि गुप्ता ने इस पद पर आलोक गुप्ता का स्थान लिया था जुलाई 2022 में। और ये 24 जुलाई को सी बी डी टी यानी कि केंद्रीय प्रत्यक्ष कर बोर्ड, जिसको आप central board of direct taxes कहते हैं, तो ये हर साल जो है 24 जुलाई को अपना आयकर दिवस मनाता है, ठीक है। और देखिए टाटा प्रोजेक्ट्स के नए प्रबंध निदेशक बने थे विनायक पई, और इन्होंने विनायक देशपांडे का स्थान इस पद पर लिया था। दोनों विनायक हैं, एक में पई है एक में पांडे है, ठीक है। तो पई ने पांडे का स्थान लिया था, याद रखिएगा। और देखिए व्हीकल लोकेशन ट्रैकिंग डिवाइस को इमरजेंसी रिस्पांस सपोर्ट सिस्टम से जोड़ने वाला भारत का पहला राज्य हिमाचल प्रदेश बन गया है। और विश्व नाजुक एक्स जागरूकता दिवस को हम 22 जुलाई को मनाते हैं। और देखिए भारत के एक बहुत ही फेमस वैज्ञानिक और इंस्टीट्यूट ऑफ लाइफ साइंसेज के निदेशक जिनका नाम डॉक्टर अजय परिदा था, इनका 2022 में निधन हो गया था। और डब्ल्यू एच ओ की रिपोर्ट के अनुसार भारत को 2021 में विदेशों से मनी ऑर्डर के रूप में टोटल सत्तासी अरब डॉलर जो है इसकी धनराशि प्राप्त हुई थी। और देखिए तेईस जुलाई को हम राष्ट्रीय प्रसारण दिवस मनाते हैं। और देखिए जो आपके एक मलयालम फिल्म निर्माता थे जिनका नाम है के पी कुमारन, तो इनको जो है केरल के सर्वोच्च फिल्म पुरस्कार जेसी डेनियल अवार्ड से 2022 में सम्मानित किया गया था। और देखिए जो अड़सठवां राष्ट्रीय फिल्म पुरस्कार था, तो इसमें जो है जो आपके अभिनेता सूर्या हैं और अभिनेता अजय देवगन हैं, इन दोनों को जो है बेस्ट एक्टर का अवार्ड मिला था। देखिए अभिनेता सूर्या को जो है सूराराई पुट्रू के लिए और अजय देवगन को film Tanhaji the unsung warrior के लिए बेस्ट एक्टर का अवार्ड दिया गया था। देखिए जो अड़सठवां राष्ट्रीय फिल्म पुरस्कार है इसके बारे में आपको बता दूं, इसके सभी विनर की लिस्ट मैं आपको दे रहा हूं, आप इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए। ये पहला पेज है, ये दूसरा पेज है और ये तीसरा है, देखिए, इंडिया इनोवेशन इंडेक्स 2021 में प्रमुख राज्यों की श्रेणी में जो कर्नाटक राज्य है पहले स्थान पर था, दूसरे स्थान पर तेलंगाना, तीसरे पे हरियाणा, चौथे पे महाराष्ट्र, पाँचवें पे तमिलनाडु, छठवें पे पंजाब, सातवें पे उत्तर प्रदेश, आठवें पे केरल, नौवें पे आंध्र प्रदेश और दसवें पे झारखंड था। और इसमें जो है पूर्वोत्तर और पहाड़ी राज्यों की श्रेणी में मणिपुर पहले, उत्तराखंड दूसरे, मेघालय तीसरे, अरुणाचल प्रदेश चौथे, हिमाचल प्रदेश पाँचवें, छठवें स्थान पर सिक्किम, सातवें पे मिजोरम, आठवें पे त्रिपुरा, नौवें पे असम और दसवें पे नागालैंड था। और देखिए इस रैंकिंग में केंद्र शासित प्रदेश और शहरी राज्यों में जो है चंडीगढ़ पहले, दिल्ली दूसरे, तीसरे पे अंडमान और निकोबार, चौथे पे पुदुचेरी, पाँचवें पे गोवा, छठवें पे जम्मू कश्मीर, सातवें पे दादरा और नगर हवेली और दमन और दीव, आठवें पे लक्षद्वीप द्वीप और नौवें पे लद्दाख। और देखिए जो आपके जयंती प्रसाद हैं, इनको पाँच सालों के लिए भारतीय दिवाला और शोधन अक्षमता बोर्ड का पूर्णकालिक सदस्य बनाया गया था। और देखिए जो आपके संजय अग्रवाल हैं, ठीक है, तो अभी हाल ही में भारत सरकार ने संजय अग्रवाल को न्यूनतम समर्थन मूल्य प्रणाली को मजबूत करने के उपाय सुझाने के लिए समिति का चेयरमैन बनाया था। और देखिए मॉर्गन स्टेनली ने भारत के चालू वित्त वर्ष 2022-23 में भारत के जीडीपी अनुमान को सात दशमलव दो परसेंट कर दिया है। और देखिए पीएम मोदी ने जो है नई दिल्ली में नौसेना नवाचार और स्वदेशीकरण संगठन संगोष्ठी स्वावलंबन के दौरान भारतीय नौसेना में स्वदेशी प्रौद्योगिकी के उपयोग को बढ़ावा देने के उद्देश्य से स्प्रिंट चैलेंज का अनावरण किया था। और देखिए जुलाई 2022 तक पूरे भारत में 200 करोड़ लोगों को जो है कोरोना की वैक्सीन लग चुकी थी। और पीएम मोदी ने जो है वरुण नाम के भारत के पहले यात्री ड्रोन का अनावरण किया था जुलाई 2022 में। और देखिए international association of ports and harbours ने भारत में अपना नेटवर्क विकसित करने के लिए अपने प्रतिनिधि के रूप में इन्ना रासु करुणेशन को नामित किया था। तो इसी प्रश्न के साथ ये वीडियो समाप्त होता है। अगले पार्ट में हम प्रश्न संख्या 2001 से शुरू करेंगे, ठीक है।